Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ घर में बिल्ली का आना क्या संकेत देता है, ये सच या वहम के बारे में। बिल्लियाँ कई महत्वपूर्ण चीज़ों का प्रतीक होती हैं, उन्हें पितरों से जोड़कर भी देखा जाता है और काली शक्ति का प्रतीक भी माना जाता है। वास्तुशास्त्र में बिल्लियों को नकारात्मक ऊर्जा का स्रोत भी कहा गया है, मगर धार्मिक शास्त्रों में बिल्ली से जुड़ी कई शुभ अशुभ बातें बताई गई हैं। बिल्ली को शुभ प्रतीक माना जाता है। विदेशों में खासतौर पर चीन और जापान में बिल्ली को शुभ प्रतीक माना जाता है। फेंग शुई में भी बिल्ली को घर में रखना शुभ बताया गया है। ऐसा कहा जाता है कि सफ़ेद बिल्ली पालने से आर्थिक स्थितियाँ सुधरती हैं, इसलिए फेंग शुई में विश्वास करने वाले लोग अपने घरों में सफ़ेद बिल्ली पालते हैं। यदि बिल्ली अपने बच्चों के साथ दिखाई दे, बिल्ली यदि अपने बच्चों के साथ दिखाई दे तो यह एक बहुत ही शुभ सूचक माना जाता है। किसी खास रिश्तेदार या मित्र से मुलाकात संभव हो सकती है। बिल्ली को इस तरह देखने पर कोई अच्छी खबर सुनने को भी मिल सकती है। यदि बिल्ली रास्ता काटती है, बिल्ली के रास्ता काटने को कई लोग अशुभ मानते हैं, मगर क्या आपको पता है जब बिल्ली बाईं से दाईं ओर रास्ता काटती है तब ही अशुभ होता है। अगर बिल्ली केवल रास्ते में नजर आ जाए या फिर किसी और दिशा से रास्ते को काटती है या फिर आपके पीछे से गुजर जाती है तो यह स्थितियां अशुभ नहीं मानी जाती हैं। बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे, तंत्र विज्ञान में बिल्ली को महत्वपूर्ण जीव माना गया है। माना जाता है कि बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो कोई अनहोनी घटना हो सकती है। बिल्लियों का आपस में लड़ना धन हानि एवं किसी से लड़ाई का संकेत देता है। बिल्ली चुपके से आकर दूध पी जाती है। बिल्ली बच्चों को पालने के लिए घर में चुपके से आकर दूध पी जाती है, लेकिन बुरा मत मानिए, यह आपके लिए धन आगमन का भी शुभ संकेत देती है। किसी शुभ कार्य से कहीं जा रहे हों और बिल्ली मुंह में मांस का टुकड़ा लिए हुए दिखाई दे तो ईश्वर का धन्यवाद करना चाहिए, काम सफल हो सकता है। घर में एकदम सफ़ेद बिल्ली आती है। आमतौर पर ऐसा कम ही होता है, मगर यदि आपके घर में एकदम सफ़ेद बिल्ली आती है तो इसे आप शुभ प्रतीक मान सकते हैं, क्योंकि सफ़ेद बिल्ली अपने साथ शुभ समाचार भी लेकर आती है। सफ़ेद बिल्ली के आगमन से घर की सभी नकारात्मक ऊर्जाएं भी समाप्त हो जाती हैं। काली बिल्ली, शास्त्रों में काली बिल्ली को बहुत ही अशुभ माना गया है। ऐसा कहा गया है कि काली बिल्ली काली शक्तियों का प्रतीक होती है। काली बिल्ली मार्ग काट जाए तो अपशकुन होता है। वहीं काली बिल्ली आपसे टकरा जाए या आप पर उस आप पर हमला करे तो यह व्यक्ति के जीवन में संकट आने संकट आने का प्रतीक होता है। घर में काली बिल्ली का होना भूत प्रेत के होने का भी संकेत माना गया है।